सो गाइस, इस वाली क्लास में हम शुरू करते हैं। बेसिकली इसमें हम oops से स्टार्ट करते हैं क्योंकि Object Oriented Programming Kotlin का बेसिक पार्ट है, राइट। अगर आप बेसिकली Object Oriented Programming समझ जाते हो सही से एंड बेसिक कॉन्सेप्ट्स आपके क्लियर हैं तो आपको प्रोग्रामिंग में एंड oops बेसिकली हर जगह यूज होती है, जितने भी आप कोई सी भी प्रोग्रामिंग करते हो तो बेसिकली इसके जो कॉन्सेप्ट्स हैं अगर वो क्लियर हो जाते हैं तो आपको हर चीज़ में बहुत आसानी होगी। एंड Object Oriented Programming हमें हेल्प करती है। बेसिकली इसका यूज क्या होता है कि बेसिकली हमें कोड करने में आसानी होती है, स्ट्रक्चर करने में आसानी होती है, और भी इसके कई सारे यूज हैं कि शॉर्टर कोड होता है, डेवलपमेंट टाइम छोटा हो जाता है। तो अब इस उसमें गाइज oops में जितने कॉन्सेप्ट आते हैं इस वाली वीडियो में सारे हम एक ही साथ सारे कॉन्सेप्ट समझेंगे और बहुत बेसिक से शुरू करेंगे ताकि किसी को कोई कंफ्यूजन ना हो। तो सबसे पहले जो हमारा oops का कॉन्सेप्ट में सबसे पहले जो चीज आएगी हमारी Kotlin में जो हमें समझनी पड़ेगी वो है गाइस oops में क्या क्या आता है, ठीक है। तो oops में बेसिकली अगर मैं लिस्ट डाउन करूं तो classes, object, constructor, class functions, inheritance, polymorphism, encapsulation, interfaces and abstraction आता है। तो हम यहाँ पे लाइन से शुरू करेंगे गाइस कि पहले क्लासेस क्या होते हैं, फिर ऑब्जेक्ट्स क्या होते हैं एंड सब उसके कॉन्सेप्ट समझेंगे। बेसिक्स से शुरू करेंगे ताकि ये सारी चीजें आपकी बिल्कुल ब्रेक डाउन हो जाए, राइट, और आपको कंफ्यूजन ना हो। तो सबसे पहले शुरू करते हैं क्लासेस एंड ऑब्जेक्ट्स से, क्योंकि क्लासेस, क्लासेस एंड ऑब्जेक्ट्स बहुत ही बेसिक कॉन्सेप्ट्स होते हैं और इसको समझना बहुत जरूरी है फ्रॉम द बेसिक्स। तो सबसे पहले ये समझ लेते हैं क्लास क्या होता है। क्लास बेसिकली गाइस आप समझ लो कि एक हमारी कार है, कार को डायरेक्टली तो बनती नहीं है, तो उसका पहले एक टेम्पलेट, कोई ब्लूप्रिंट बनता होगा। तो blueprint is a class and जब वो कार रेडी हो जाती है तो कार इज द ऑब्जेक्ट। तो बेसिकली अब आपने ब्लूप्रिंट बनाया तो ब्लूप्रिंट इज फॉर कि एक डिजाइन बनाया है एंड इट्स फॉर कि भाई एक कार है एंड इसका ब्लूप्रिंट है। नाउ अब ऑब्जेक्ट में आप क्या डिफरेंस है कि जब आपने कार बना दी, नाउ कार में वेरिएशन हो सकती है, जो ऑब्जेक्ट बन गया है उसमें वेरिएशन हो सकती है, जैसे कलर चेंज हो सकता है, उसकी कुछ फंक्शनैलिटी चेंज हो सकती है, उसके सिस्टम्स अलग हो सकते हैं। तो बेसिकली ये क्या होता है, ऑब्जेक्ट होता है। तो basically guys class is a blueprint and object and object हमारा फाइनल प्रोडक्ट बेसिकली। तो क्लास हमारी क्या होती है, बेसिकली टेम्पलेट हो गई और ऑब्जेक्ट हो गया हमारा इंस्टेंस गाइस। तो बेसिकली क्लास को एक्सेस करने के लिए हमें किसकी जरूरत है, ऑब्जेक्ट्स की, ठीक है। तो हमारे ऑब्जेक्ट इसीलिए क्रिएट होते हैं ताकि क्लास में जो फंक्शंस हैं, मेथड हैं, हम उसको एक्सेस कर पाए। ओके, तो बेसिकली होपफुली ये थोड़ा एक्सप्लेनेशन से क्लियर हुआ होगा कि क्या होगा। एक क्लास है, उसमें हमने कुछ मेथड्स लिखे, कुछ फंक्शंस लिखे, कुछ वेरिएबल्स लिखे। तो ऑब्जेक्ट के थ्रू गाइस उन सारे जितने भी हमारी स्ट्रक्चर है, जितने भी हमारी फंक्शनैलिटी है, हम उसको एक्सेस कर सकते हैं किसमें, हमारे अपने मेन। तो ये चीज होपफुली क्लियर हो गई है। अब किस पे चलते हैं, अपने स्टूडियो पे चलते हैं एंड देख लेते हैं कि क्लासेस कैसे बनती हैं एंड उसको कैसे एक्सेस करते हैं। सो गाइस हम आ गए हैं अपने एंड्रॉइड स्टूडियो में एंड अभी जो हमारा पुराना ये था इसको क्या कर देते हैं, हम डिलीट कर देते हैं, इसकी अब हमें जरूरत नहीं है फिलहाल। अब गाइस हमें सबसे पहले क्या करना है, एक क्लास क्रिएट करनी है। अब क्लास क्रिएट करने के लिए आप अपने पैकेज पे जाओगे, पैकेज पे आप राइट क्लिक करके एक नया क्या बना लोगे, Kotlin फाइल बना लोगे। अब इसमें गाइस ध्यान रखना, जब हमें कोई क्लास क्रिएट करनी होती है तो हम क्या सिलेक्ट करेंगे, क्लास सिलेक्ट करेंगे और उसमें जैसे अब हम कार्स का एग्जांपल ले रहे हैं, क्या ले लेते हैं, कार्स। ओके, तो यहाँ पे क्या ले लिया हमने, कार ले लिया और यहाँ पे क्या क्रिएट कर दी, कार क्रिएट कर दी है। अब गाइस यहाँ पे बेसिकली क्या हो गई है, मेरी एक क्लास क्रिएट हो गई है which is separate from the main file. Okay, अब यहाँ पे कार आ गई। अब गाइस कार हो गई कि एक कार है हमारे पास, क्लास है, बट उसके एट्रीब्यूट्स क्या हो सकते हैं, अब इसमें क्या क्या चीजें होती हैं, एक बार मैं यहाँ पे कमेंट लिख देता हूँ। सो बेसिकली गाइस हमारी क्लास में क्या क्या होता है, एट्रीब्यूट्स होते हैं जो प्रॉपर्टी एक्सप्लेन करते हैं, वेरिएबल्स होंगे क्लास में कि आप कुछ ना कुछ एक्सप्लेन करोगे, मतलब किसी ना किसी ब्रांड हो गया, ईयर हो गया, तो उसके वेरिएबल बनाने पड़ेंगे, तो वेरिएबल्स हो गए। और फंक्शन क्या हो गया, जो बिहेवियर होगा हमारी क्लास का, बेसिकली क्या फंक्शनैलिटी होने वाली है उस कार की, तो वो डिसाइड करेंगे। अब सबसे पहले हम क्या करेंगे, वेरिएबल। अगर हम एज अ कार में एग्जाम्पल लें तो कार में क्या वेरिएबल हो सकते हैं हमारे, जैसे हमारा क्या हो सकता है, ब्रांड हो सकता है कि कौन सा ब्रांड की हम कार यूज करेंगे, राइट। तो हमने ले लिया फोर्ड। अब क्या ईयर हो सकता है, ये ले सकते हैं हम, राइट, कि कब वो रिलीज हुई थी, तो हम यहाँ पे ले लेते हैं 2023। फिर वेरिएबल क्या हो सकता है हमारा, कलर हो सकता है कि कलर, आ, कार किस कलर की होगी, तो यहाँ पे क्या ले लेते हैं, रेड। तो ये गाइस क्या हो गए हमारे वेरिएबल्स हो गए। ओके, अब किस पे आ जाते हैं, फंक्शन पे। अब इसका बिहेवियर क्या हो सकता है कार का, अब बिहेवियर में क्या आ जाएगा कि बेसिकली कार ड्राइव हो रही है, राइट, या हम ड्राइव करेंगे उसे, तो कार ड्राइव करने के लिए यूज होगी, तो हम एक फंक्शन क्रिएट कर देते हैं ड्राइव, और उसमें क्या कर लेते हैं, बेसिकली यहाँ पे प्रिंट करवा देते हैं कि क्या कर रहे हैं हम, ड्राइव कर रहे हैं इसे, राइट। तो यहाँ पे क्या आ गया हमारा ड्राइविंग। अब एक हमारा क्या आ गया है यहाँ पे फंक्शन ब्रेक, कि कार में ब्रेक भी होंगे, तो कार का बिहेवियर क्या होगा कि या तो वो ड्राइव होगी, ब्रेक होगी, स्टैंड स्टिल होगी। तो यहाँ पे प्रिंट प्रिंट करवा लेते हैं हम क्या, ब्रेकिंग। तो यहाँ पे क्या आ गया हमारा ब्रेकिंग। तो बेसिकली गाइस ये क्या हो गई, हमारा एक बेसिक स्ट्रक्चर रेडी हो गया है जिसका क्लास का, कि क्लास में हमारे क्या है, क्लास का नेम है, फिर क्लास में क्या वेरिएबल्स हैं और उसकी फंक्शनैलिटी क्या है, बेसिकली बिहेवियर क्या है, राइट। तो ये तो क्या हो गया हमारा बहुत बेसिक कॉन्सेप्ट कि ये हमारी क्लास कैसे राइट डाउन होती है। अब क्या देखते हैं गाइस, ऑब्जेक्ट्स का देखते हैं कि ऑब्जेक्ट बेसिकली हम कैसे इसमें डिफाइन करेंगे और उसको कैसे एक्सेस करेंगे एंड कैसे हम उसके हेल्प से एज अ ऑब्जेक्ट, क्योंकि ऑब्जेक्ट क्या है, एक गाइस इंस्टेंस है क्लास का जो हमें हेल्प करता है उस क्लास की प्रॉपर्टीज को यूज करने के लिए हमारे बाकी प्रोग्राम, हमारी बाकी फाइल्स में थ्रू आउट द प्रोजेक्ट आप उस क्लास को यूज कर सकते हो उस ऑब्जेक्ट के, राइट। तो आप किस पे चलते हैं, नेक्स्ट कॉन्सेप्ट पे चलते हैं। तो बेसिकली गाइस आप क्या कर लेते हैं, इसका ऑब्जेक्ट क्रिएट कर लेते हैं। अब अगर हमें अपनी क्लास को क्या करना है, एक्सेस करना है, राइट। अब उसको एक्सेस करने का तरीका बहुत सिंपल है गाइस। हम सबसे पहले क्या कर लेते हैं, एक वेरिएबल क्रिएट कर लेते हैं। यहाँ पे इसे क्या नाम दे देते हैं, सी वन, क्योंकि पहली कार क्रिएट कर, पहली कार है हमारी ये। और इसमें क्या कर लेते हैं, कार को अपना जो क्लास है, आप जैसे ही देखोगे यहाँ पे हमारे पास कार आ गई और यहाँ पे हमने क्या कर लिया, यहाँ पे हमारा गाइस क्रिएट हो गया ऑब्जेक्ट। सो ऑब्जेक्ट हमारा क्या है, सी वन। तो ये इसकी हेल्प से, सी वन की हेल्प से हम कनेक्ट कर रहे हैं अपनी क्या, हमारी जो क्लास है उसको कनेक्ट कर रहे हैं। तो बेसिकली इंस्टेंस क्या होता है, instance of a class is a way to use that class. तो ये जो ऑब्जेक्ट है हमारा, it has become a instance किसका, कार का, जो हमारी क्लास। तो ये एक चीज क्लियर है कि कैसे हमारा क्या यूज करते हैं हम, ऑब्जेक्ट कैसे क्रिएट करते हैं। अब इसके बाद ये तो क्या हो गया, हमारा ऑब्जेक्ट क्रिएट करा है अभी हमने। अब हमें क्या देखना है गाइस कि हमें प्रॉपर्टीज, क्योंकि हमने क्या बात करी थी, प्रॉपर्टीज, बिहेवियर, हमें सब एक्सेस करना है, ठीक है, क्लास में। तो अब क्या कर लेते हैं यहाँ पे कि हमारा एक्सेस क्या करना है हमें, जो प्रॉपर्टीज हैं। तो प्रॉपर्टीज एक्सेस करने के लिए क्या प्रोसेस है। अब प्रॉपर्टीज क्या थी कि कौन सा ब्रांड है, ये हमारी क्या थी, प्रॉपर्टी थी। तो यहाँ पे क्या लिख सकते हैं, क्योंकि अब हमने ऑब्जेक्ट क्रिएट कर दिया तो ऑब्जेक्ट्स के अब हमें बार-बार क्लास को बार-बार ऑब्जेक्ट बनाने की जरूरत नहीं है। एक बार ऑब्जेक्ट बन गया तो हम डायरेक्टली उसे यूज कर सकते हैं। अब आप देखोगे जैसे ही मैंने सी वन लिखा है तो यहाँ पे हमारा क्या आ गया, हमारा ब्रेक आ गया, ड्राइव आ गया, राइट, ईयर, ब्रांड, ये हमारे क्या आ गए, फंक्शंस आ गए, ये क्या आ गए, हमारे एट्रीब्यूट्स आ गए। अब जैसे मुझे इसमें कुछ प्रिंट कराना है, मुझे चाहिए कि कौन सा ब्रांड था हमारा, तो सिंपल मैं क्या कर सकता हूँ, यहाँ पे प्रिंट एलन यूज कर सकता हूँ एंड सी वन डॉट यहाँ पे क्या कर लेंगे गाइस हम, ब्रांड। ओके, अब अगर मैं इसे यहाँ पे रन करूंगा तो देख लेते हैं हमारा यहाँ पे क्या जो हमारी प्रॉपर्टी थी, जो हमारी एट्रीब्यूट की प्रॉपर्टी थी, क्या वो हम यहाँ ऑब्जेक्ट के थ्रू एक्सेस कर पा रहे हैं। सो गाइस जैसा आप यहाँ पे देख लो, देख सकते हो क्या आ गया हमारा फोर्ड आ गया, राइट। तो यहाँ पे हमने जो हमारी एट्रीब्यूट की प्रॉपर्टी थी वो यहाँ से फेच कर ली है। अब हो सकता है आपको इस प्रॉपर्टी को चेंज करना हो। अब अगर मुझे इसे प्रॉपर्टी को चेंज करना है, मतलब जो मैंने ऑलरेडी डिफाइन कर रखा था वो नहीं चाहिए मुझे, तो यहाँ पे मैं क्या कर सकता हूँ, इसे चेंज भी कर सकता हूँ। जैसे अगर मैंने यहाँ पे ब्रांड लिया, राइट, और ब्रांड को अभी क्या है हमारा फोर्ड है, राइट। अगर मैं इसे बी एम डब्ल्यू कर दूं और इसे अगर मैं दोबारा रन करूंगा तो बेसिकली यहाँ पे हमारा क्या आ जाएगा गाइस, बी एम डब्ल्यू, राइट। अब ये क्या हो गया हमारा कि ऑब्जेक्ट कैसे क्रिएट होंगे, ऑब्जेक्ट के थ्रू हम कैसे क्लास की प्रॉपर्टीज एक्सेस कर सकते हैं। अब क्या हो गया हमारा फंक्शन, कि जो हमारा बिहेवियर है, क्या करना है हमें, एक्सेस करना है फंक्शंस को। तो उसका भी बहुत स्ट्रेट फॉरवर्ड तरीका है, कोई बहुत टफ बात नहीं है गाइस। तो बेसिकली हमें उसको क्या करना है, बेसिकली हमने ले लिया ऑब्जेक्ट अपना, और बेसिकली यहाँ पे क्या ले लिया हमने, जैसा हमारा ब्रेक था तो यहाँ पे हमने ब्रेक ले लिया। अगर मैं इसे, तो यहाँ पे गाइस हमने बेसिकली यहाँ पे क्या कर लिया, एक्सेस कर लिया किसको, जो हमारा बिहेवियर था किसका, फंक्शन का। तो ये गाइस बहुत बेसिक है एंड ये वाली चीज आपको लग रहा होगा कि ऐसे बहुत, मतलब ये वाली चीज गाइस बहुत क्लीन नहीं है, ये बहुत बेसिक मैंने कॉन्सेप्ट समझाने के लिए इसे यूज करा है। एंड प्रोफेशनली जब आप प्रोजेक्ट्स क्रिएट करोगे एंड आगे बढ़ोगे तो हम इस स्ट्रक्चर को यूज नहीं करेंगे क्योंकि ये अनक्लीन स्ट्रक्चर है। आगे चल के हम इनकैप्सुलेशन यूज करते हैं क्लीन कोड के लिए, बट फिलहाल के लिए क्योंकि हमें बेसिक कॉन्सेप्ट्स क्लियर करने थे कि कैसे हम एट्रीब्यूट्स को, फंक्शंस को एक्सेस कर सकते हैं थ्रू एन ऑब्जेक्ट, अभी वो समझाने के लिए ये वाली चीज हम कर रहे हैं। अब किस पे चलते हैं, नेक्स्ट कॉन्सेप्ट पे चलते हैं, oops के।
सो गाइस अब किसके बारे में बात करेंगे हम, कंस्ट्रक्टर के बारे में। तो अभी हमने सिंपल क्या देखा था कि कैसे हमने ऑब्जेक्ट क्रिएट करा और उससे हमने सारी प्रॉपर्टीज एक्सेस करी। अब गाइस यहाँ पे थोड़ा सा ये है, अगर आप यहाँ पे कंस्ट्रक्टर एक्सेस करना चाहते हो, right, constructor is like the function, एक स्पेशल फंक्शन है। तो बेसिकली अभी क्या देते हैं, देखते हैं इनिशियल स्टेज देखते हैं कि कंस्ट्रक्टर हम कैसे इनिशियलाइज करते हैं और इसका फायदा क्या होता है। अब यहाँ पे आप, यहाँ पे हमें कंस्ट्रक्टर का फायदा क्या होता है, क्योंकि अभी क्या है आपको सारी प्रॉपर्टीज डिफाइन करनी पड़ रही है। अब आपको प्रॉपर्टीज डिफाइन नहीं करनी, but you need to initialize an object. आपको एक ऑब्जेक्ट भी इनिशियलाइज करना है। तो आप सिंपल क्या कर सकते हो, जैसे हम अपना क्या करते हैं, जैसे हम अब फंक्शन के लिए हम क्रिएट करते हैं, राइट, वैसे ही हम यहाँ पे क्या कर सकते हैं, इसको भी क्रिएट कर सकते हैं। तो यहाँ पे मैं सिंपल क्या कर दूंगा, जैसे मुझे ब्रांड चाहिए था, राइट, तो यहाँ पे बेसिकली हम क्या कर रहे हैं, कंस्ट्रक्टर लिख रहे हैं गाइस। तो यहाँ पे हमने क्या लिख दिया, स्ट्रिंग, राइट। अब यहाँ पे एक वेरिएबल बना देते हैं क्या, ईयर, उसको क्या कर देते हैं, इंटीजर टाइप का, एंड दूसरा क्या कर देते हैं, कलर, और कलर किस टाइप का कर देते हैं, स्ट्रिंग टाइप का। तो ये क्या गाइस हमारा क्रिएट हो गया, यहाँ पे कंस्ट्रक्टर क्रिएट हो गया। एंड बेसिकली हम मैं इसे रिमूव कर सकता हूँ क्योंकि ऑलरेडी मैंने यहाँ पे क्या कर दिया, इनिशियलाइज कर दिया है, राइट। मतलब यहाँ पे इनिशियलाइज नहीं करा है, यहाँ पे सिर्फ हमने क्रिएट करा है। जब हम अपनी बेसिक्स वाली फाइल में जाएंगे, मेन वाली फाइल में, तो हम यहाँ पे क्या करेंगे, यहाँ पे फिर हम करेंगे इनिशियलाइज गाइस इसे। तो यहाँ पे क्या हो गया, हमारा कंस्ट्रक्टर आ गया। अब गाइस यहाँ पे सिंपल जैसे हमने फंक्शन में एट्रीब्यूट्स दिए थे, राइट, सिंपल आप देखोगे यहाँ पे भी सेम ही एरर आ रही है हमारी मेन में। तो यहाँ पे भी क्या दे देंगे आप, जैसे मुझे, मैंने यहाँ पे ऑब्जेक्ट क्रिएट करा सी वन, ठीक है। तो यहाँ पे बेसिकली गाइस हमारा कंस्ट्रक्टर इनिशियलाइज हो गया। तो यहाँ पे हमने क्या दे दिया, ब्रांड क्या दे दिया, BMW, राइट। ईयर क्या दे दिया हमने 2023, एंड यहाँ पे कलर क्या है, रेड। तो यहाँ पे हमारा कलर रेड हो गया। अब यहाँ पे आप मल्टीपल भी क्रिएट कर सकते हो, जैसे मैंने सी टू क्रिएट कर दिया तो यहाँ पे क्या आ गया हमारा सी टू आ गया। इसमें मैंने दे दिया फरारी, राइट, फरारी आ गया, इसमें 2024 आ गई, और ये आ गया हमारा ब्लू कलर, राइट। अब गाइस ये तो हो गया हमारा सिंपल एक इनिशियलाइजेशन। अब सिंपल अगर मुझे इसकी वैल्यूज कॉल करानी है तो जैसे अभी तक हम काम कर रहे थे, अगर मैं सिंपल इसे वैसे ही रन करूंगा तो आप देखोगे यहाँ पे हमारा सेम ही आउटपुट हमें मिलेगा। तो गाइस यहाँ पे हमारा क्या आ गया, ब्रांड हमने प्रिंट करा था, क्या आ गया BMW, और ब्रेक फंक्शन इनिशियलाइज करा था वो हमारा यहाँ पे आ गया। अब गाइस आप कहोगे सर ये तो सेम ही सेम ही चीज है जैसे हम ऑब्जेक्ट इनिशियलाइज कर रहे थे, बट गाइस इसमें कंस्ट्रक्टर में क्या होता है, थोड़ा सा क्लीन हो जाता है कोड, और जैसे जैसे कॉम्प्लेक्स होते रहेंगे we will use more complex constructor, क्योंकि अगर आप ऐसे यूज नहीं करोगे तो आगे जाके क्या होगी, इसमें प्रॉब्लम होगी। ओके सो गाइस अब हम बात करेंगे इनहेरिटेंस के बारे में, राइट। कंस्ट्रक्टर अभी हमने बेसिक वो समझाए, आगे जैसे जैसे हम प्रोग्रामिंग करेंगे उसको और डिटेल में समझेंगे, एंड जैसे जैसे कॉन्सेप्ट्स आते रहेंगे वैसे वैसे समझते रहेंगे। अभी मैंने क्या दे दिया, एक बेसिक आइडिया दे दिया। आप क्या समझ लेते हैं गाइस, इनहेरिटेंस क्या होता है, और ये बहुत इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है oops का। तो बेसिकली आप ये सोचो, आपने तीन क्लासेस बनाई, राइट। नाउ अब उन तीन क्लासेस की अलग अलग प्रॉपर्टीज हैं अलग अलग डेफिनेशंस हैं अलग अलग मेथड्स हैं, राइट। अब हो सकता है उन तीन क्लासेस में कोई कॉमन चीज हो, राइट। जैसे फॉर एग्जांपल मैंने एक टीचर, प्लेयर और बिजनेसमैन का क्लास बनाई, राइट। अब उस क्लास में क्योंकि teacher is also human, player is also human और बिजनेसमैन भी ह्यूमन है, राइट। अब क्योंकि वो ह्यूमंस हैं तो वॉक, टॉक और टीच बेसिकली कुछ फंक्शंस सिमिलर हैं। तो आप देखोगे इसमें जैसे वॉक है, टॉक है, दीज आर द सेम. अब इनहेरिटेंस हमारा ये यूज करता है कि अगर रिपीटेटिव बॉयलर प्लेट कोड को रोकने के लिए बेसिकली अगर कोई फंक्शनैलिटी या फिर कोई कोड हमारा सिंपल सेम है कुछ क्लासेस में या कुछ फंक्शनैलिटी में, तो बेसिकली हम क्या करते हैं उसकी एक कॉमन क्लास लिख के जो फंक्शन या एट्रीब्यूट्स हमारे यूज हो रहे हैं उसे कॉमन लेके सिर्फ जो उसकी मेन प्रॉपर्टी होती है, जैसे टीचर का मेन फंक्शनैलिटी क्या है जो डिफरेंट है प्लेयर से, वो है टीचिंग, प्लेयर की शूट और बिजनेसमैन की कि वो बिजनेस रन करता है। तो ये फंक्शनैलिटी हमारी अलग है, इसके लिए हम क्लास यूज करेंगे। बाकी चीजों के लिए हम क्या यूज करेंगे, एक कॉमन क्लास। तो बेसिकली क्या होगा, एक हमारी पेरेंट क्लास हो गई और उस पेरेंट क्लास से जो हमारी चाइल्ड क्लासेस हैं वो क्या करेंगे, उसकी प्रॉपर प्रॉपर्टीज इनहेरिट करेंगे। तो बेसिकली हमने एक क्लास बना दी पर्सन, जिसमें हमने क्या डाल दिया, हमने डाल दिया वॉक एंड टॉक जो हमारा कॉमन है सब में, और ये हो गई हमारी पेरेंट क्लास। इसकी क्या हो गई सब क्लासेस या फिर चाइल्ड क्लासेस। तो बेसिकली चाइल्ड क्लास क्या कर रहा है, इनहेरिट कर रहा है दो functionality, walk and talk, player भी और बिजनेसमैन भी। इनकी इंडिविजुअल प्रॉपर्टीज भी है, बट जो बेसिकली कॉमन प्रॉपर्टीज है वो हम सिंपल एक क्लास से। तो इससे क्या आएगा, इस हमारा बॉयलर प्लेट कोड कम हो गया, ताकि हमें इसे बार बार सेम फंक्शनैलिटी को हमें बार बार ना लिखना पड़े। यही चीज गाइज आप एक और एग्जांपल देख लेते हैं, इसमें भी सेम है कि अगर हमारे कोई एम्प्लॉयज हैं, एक वेब डेवलपमेंट का है, आईओएस डेवलपमेंट का है, एक एंड्रॉइड डेवलपर का है, तो बेसिकली उनकी नेम एज हमारा कॉमन फैक्टर है, तो हमने एक बेसिकली क्लास बना ली कॉमन फैक्टर्स के साथ, एंड जो उनकी डिफरेंट क्लासेस हैं, चाइल्ड क्लासेस हैं, उसमें उनकी इंडिविजुअल प्रॉपर्टीज डाल। तो बेसिकली गाइस ये तो हो गया एग्जाम्पल इनहेरिटेंस का, क्यों यूज करते हैं, क्या फायदा होगा हमें। एंड गाइस बेसिक चीज तब समझ में आएगी जब अभी यूज करेंगे। तो सेम जो एग्जाम्पल हमने फर्स्ट एग्जाम्पल लिया था उसी को ही एक बार रिक्रिएट कर लेते हैं कोड में और देख लेते हैं हमें क्या बेनिफिट हो सकता है। तो गाइस हम आ गए हैं किसमें, एंड्रॉइड स्टूडियो में। तो बेसिकली जितना हमारा पुराना कोड था इसे क्या कर देते हैं हम डिलीट कर देते हैं, इसका भी हमें जरूरत नहीं है। एंड जो हमारी पुरानी क्लास थी इसे भी डिलीट कर देते हैं, इसका अब कोई हमें यूज नहीं है, तो इसे डिलीट कर देते हैं गाइस। अब क्या करते हैं, क्योंकि जो पहला हमने एग्जाम्पल देखा था उसमें क्या था, टीचर, प्लेयर, बिजनेसमैन, राइट। तो एक काम करते हैं, यहाँ पे क्लास बना लेते हैं एक नई, और यहाँ पे हमने क्लास बना ली किस नाम से, टीचर के नाम से। तो इसको जो हमने अभी एग्जाम्पल में देखा था वो अब किसमें, प्रैक्टिकल में देख लेते हैं कि कैसे वर्क करेगा। तो बेसिकली यहाँ पे मैंने टीचर बना लिया। अब टीचर में क्या हो सकता है, उसका नेम होगा, अगर आप रिकॉर्ड रखोगे तो बेसिकली उसका नेम यूज करोगे आप। फिर क्या होगी, एज भी होगी टीचर की, तो यहाँ पे किस टाइप का हो जाएगा, इंटीजर टाइप का हो जाएगा। अब उसके कुछ इंडिविजुअल्स जो हमारे, ये तो क्या हो गई हमारी सिंपल एट्रीब्यूट्स हो गए। अब उसकी कुछ फंक्शनैलिटी भी लिखनी है, तो एक फंक्शन लिख लेते हैं कि भाई बात करेगी टीचर, तो टॉकिंग फंक्शनैलिटी हो गई, तो प्रिंट एल एन। अब इसमें क्या यूज करेंगे, क्योंकि कौन सा टीचर बात कर रहा है, जिस नेम का होगा, तो हम यहाँ पे सिंपल यूज कर लेते हैं नेम, ठीक है, नेम इज टॉकिंग। एक और बना लेते हैं वॉक का, तो वॉकिंग वॉक सिंपल, एंड यहाँ पे क्या कर लेते हैं, प्रिंट एक और स्टेटमेंट दे देते हैं, और यहाँ पे भी क्या कर देते हैं, यहाँ पे भी गाइस प्रिंट करवा देते हैं अपना नेम इज वॉकिंग। ओके, तो ये क्या हो गया गाइस, हमारी रेडी हो गई एक क्लास जिसमें क्या हो गया, हमारे एट्रीब्यूट हो गए और बेसिकली हमारे दो फंक्शनैलिटी हो गई। अब क्या कर लेते हैं, यहाँ पे दो क्लासेस और क्रिएट कर लेते हैं गाइस। तो यहाँ पे एक क्लास और क्रिएट कर देते हैं प्लेयर के नाम की, और यहीं से कॉपी कर लेते हैं गाइस चीजें, क्योंकि सेम ही रहने वाली हैं। तो यहाँ पे हमने इसे पेस्ट कर दिया, तो यहाँ पे आ गया हमारा, तो यहाँ पे बेसिकली हमारा सब कुछ सही है। एक क्लास और क्रिएट कर देते हैं और ये क्या कर देते हैं, ये कर देते हैं बिजनेसमैन के नाम से, ठीक है। एंड सेम चीज यहाँ पे भी कॉपी पेस्ट कर देते हैं हम लोग, तो यहाँ पे आ गया हमारा क्या, बिजनेसमैन। अब गाइस अगर मुझे यहाँ पे कुछ एक्सेस करना है, राइट, तो मैं दोबारा किस में आऊंगा, मेन में आऊंगा, क्योंकि हमारे यहाँ रेडी हो गए हैं क्लासेस। अब मैं अगर यहाँ पे जैसे इसका मैंने टीचर वन का एक ऑब्जेक्ट क्रिएट करा, राइट, तो यहाँ पे मैंने आ गया टीचर का नाम क्या है, जैसे नाम दे दिया मैंने जैक, एज कितनी दे दी 29, और यहाँ पे क्या कर दिया टी वन टॉक। तो यहाँ पे गाइस हमने क्या कर दी, फंक्शनैलिटी ऐड कर दी, और बेसिकली हम रन करेंगे तो जैक इज टॉकिंग आ गया, क्योंकि यहाँ पे हमने टी वन से एक्सेस कर लिया, तो ये तो वर्क कर रहा है। अब गाइस यहाँ पे प्रॉब्लम कब आती है, इनहेरिटेंस हमारा काम कब आता है। अब जैसे अगर मुझे कोई इसमें इंडिविजुअल फंक्शनैलिटी करनी है जो हमारे तीनों उसमें ऐड होगी, सो आप बहुत सारी गलतियां हो सकती हैं इसमें, आप टाइपिंग में गलत कर सकते हो, कुछ सिंटैक्स गलत हो सकता है, तो इस ये बहुत कम्बरसम पार्ट है बेसिकली कि अगर आप तीनों चीजों में एक एक करके क्या करोगे, एडिटिंग करोगे, तो बहुत इरिटेटिंग काम है वो, एंड उसमें टाइम वेस्ट एंड एरर होने की बहुत गलती होती है। तो इस चीज को बचाने के लिए हम क्या यूज करेंगे, इनहेरिटेंस यूज करेंगे। अब देख लेते हैं इसमें हम इनहेरिटेंस कैसे Input कर सकते हैं कि अगर हमें यहाँ पे बचाना है, जैसे अगर मैं यहाँ पे कुछ भी टाइप कर सकता हूँ, जैसे अगर मुझे यहाँ पे ईटिंग का ऐड और करनी है फंक्शनैलिटी, एंड बेसिकली अगर मैंने गलत यहाँ पे कॉल कर लिया तो बेसिकली मेरी सारी प्रोग्रामिंग गलत हो जाएगी। तो इसको रिजॉल्व करने के लिए हम क्या कर लेते हैं, कॉमन क्लास क्रिएट कर लेते हैं, जिसमें क्या होगा, कॉमन एट्रीब्यूट्स होंगे, पेरेंट क्लास और ये तीनों क्लासेस उससे इनहेरिट करेगी, राइट। अब क्रिएट कर लेते हैं एक पर्सन क्लास, तो यहाँ पे आ गई हमारी एक क्लास और जो क्या होने वाली है गाइस, हमारी पेरेंट क्लास होने वाली है। तो यहाँ पे आ गई पर्सन, ओके। अब इसमें सेम ही चीज हम यूज करेंगे, सेम चीज मींस क्योंकि जो हमारे कॉमन एट्रीब्यूट्स हैं, जैसे नेम हो गया मेरा, तो वो हमेशा सेम ही रहने वाला है, कॉमन एट्रीब्यूट सब में ही होंगे सारे क्लासेस में। फिर आ गया हमारी एज, क्योंकि ये भी कॉमन एट्रीब्यूट होने वाला है, तो यहाँ पे भी हमने क्या दे दिया, इंटीजर टाइप वो दे दी इसमें डेटा टाइप इसका। अब गाइस यहाँ पे मुझे क्या करना है, इनिशियलाइज करना है इसे, ओके। तो यहाँ पे इनिशियलाइज कैसे करते हैं, आप सिंपल इनिट टाइप करके इनिशियलाइज कर सकते हो इसे। अब यहाँ पे हम क्या यूज कर देंगे, प्रिंट एल कर देंगे, एंड यहाँ पे क्या लिख सकते हैं, मैं हम लिख सकते हैं द पर्सन नेम, ठीक है। और यहाँ पे क्या आ जाएगा, हमारा नेम आ जाएगा। फिर एक दूसरा टाइप कर देते हैं, इसमें क्या देते हैं द पर्सन एज, और यहाँ पे क्या आ जाती है, एज। ओके, तो यहाँ पे क्या आ गया गाइस, हमारी एक कॉमन फाइल क्रिएट हो गई। अब मैं दोबारा किसमें जाऊंगा, टीचर में जाऊंगा। तो गाइस अब क्या करना है, मुझे पर्सन से इनहेरिट करना है, राइट। तो पर्सन से इनहेरिट करने के लिए बहुत सिंपल है, आप सिंपल क्या यूज कर सकते हो, कोलन, और यहाँ पे आप देख सकते हो मेरी पर्सन आ गई क्लास, ठीक है। अब इसमें क्या क्या इनहेरिट होना है, नेम आना है एंड एज आनी है, इसने यहाँ पे दे दिया। अब आप देखोगे यहाँ पे क्या आ रही है, एरर आ रही है। ये एरर क्यों आ रही है, क्योंकि यहाँ पे हमारा, मुझे अब इसका, क्योंकि मैंने ऑलरेडी पर्सन में हमारे दे दिया है यहाँ पे वेरिएबल और इनिशियलाइज भी कर दिया, तो इसलिए यहाँ पे क्या हो गया, हमारा ये रिजॉल्व हो गया। अब आप देखोगे यहाँ पे अब भी एरर आ रही है, क्यों आ रही है, क्योंकि ये क्या कह रहा है, ओपन क्लास। ओके, मैंने इसे यहाँ पे ओपन क्लास नहीं करी है, तो यहाँ पे क्या कर देते हैं, ओपन क्लास कर देते हैं। एंड ये एरर अब भी आ रही है। ओके, मैंने प्लेयर में ओपन कर दी गलती से, तो इसमें किसमें कर देते हैं, पर्सन में कर लेते हैं गाइस। एंड यहाँ पे क्या आ गई हमारी ओपन, तो यहाँ पे हमारे टीचर का ये खत्म हो गया। अब ये जो हमारे फंक्शंस है वॉक एंड टॉक, राइट, क्योंकि ये कॉमन होने वाले हैं हमारे, तो ये मैंने किसमें रख कर लिया अपने पर्सन में, राइट। अब क्योंकि सेम ही चेंजेस हमारे सारी क्लासेस में होना है गाइस, तो ऐसा कर लेते हैं, इसे यहाँ से क्या कर लेते हैं, कॉपी कर लेते हैं सिंपल, और प्लेयर में भी सेम चीज कॉपी पेस्ट कर देते हैं अपनी। तो यहाँ पे आ गई हमारी ये, इस पार्ट को क्या कर सकता हूँ मैं, डिलीट कर सकता हूँ, और यहाँ पे इस पार्ट को भी मैं क्या कर सकता हूँ, डिलीट कर सकता हूँ, और यहाँ पे हमारा जो कोड था वो प्रिंट हो गया, राइट। तो यहाँ पे क्या आ गया गाइस, हमने इनहेरिट, इनहेरिट कर लिया है। अगर आप देखोगे तो यहाँ पे ये भी आ रहा है कि बेसिकली यहाँ पे हमारा कंस्ट्रक्टर क्रिएट है, और कौन सा कंस्ट्रक्टर है, पर्सन, जो हम यहाँ यूज कर रहे हैं, बिजनेसमैन क्लास में यूज कर रहे हैं। अब आप क्या कर सकते हो यहाँ पे, जैसे इंडिविजुअल कोई अलग से फंक्शन क्रिएट कर सकते हो, जैसे मेटल, मेटल का कोई उसका बिजनेस है, राइट, तो आप यहाँ पे मेटल बिजनेस कर सकते हो, और यहाँ पे आपका यूज हो जाएगा रन बिजनेस। तो आप सिंपल, अब क्या हो गया गाइस, एक ये फंक्शन अलग हो गया, पर्सन का हमने सही कर दिया, टीचर का सही कर दिया, एंड कुछ सही है यहाँ पे। तो अब किसमें चलते हैं, अपनी मेन फाइल में चलते हैं। तो अब अगर गाइस मैं इसे यहाँ से पुराने वाले को हटा दूं, राइट, और अगर मैं यहाँ पे एक नया वो ले लूँ बी वन बिजनेसमैन के लिए, एंड यहाँ पे हमारा क्या आ गया, बिजनेसमैन आ गया। अब इसका जो नेम है वो तो हमने कॉमन रखा था, तो यहाँ पे अगर मैं लिख दूं जॉन, और यहाँ पे एज क्या दे देते हैं इसकी 38, और यहाँ पे अब क्योंकि गाइस हमने एक इंडिविजुअल इसमें अलग से क्या करा था, अपना फंक्शन ऐड करा था बी वन, राइट। तो यहाँ पे आप देख सकते हो गाइस ये क्या आ गया हमारा, ये आ गया। और अगर मैं यहाँ पे वॉक एंड टॉक वाला भी करूँ तो हमारा ये भी आ गया। अब अगर मैं इस यहाँ पे रन करूंगा तो हमारा आउटपुट क्या आएगा, हमारा पर्सन नेम आ गया जॉन, पर्सन की एज आ गई। क्या करता है, जो हमने बिजनेसमैन में फंक्शन अपना इसका डिफाइन करा था वो हमारा यहाँ पे आप देख सकते हो आ गया है, ठीक है, क्योंकि ये क्या करता है, रन बिजनेस करता है। अब आप देखोगे चौथा वाला है वो इस क्लास में नहीं है, राइट, वो कौन सी है, हमारी पेरेंट क्लास में है। तो हमारी पेरेंट क्लास का जो हमने फंक्शन है वो एक्सेस करा है क्या, थ्रू इनहेरिटेंस। और बेसिकली इससे क्या हो गया गाइस, हमारा यहाँ पे थोड़ी स्लीक कोडिंग हो गई है एंड थोड़ा बॉयलर प्लेट कम हो गया, and this is the बेसिक स्ट्रक्चर जो अभी हम आगे यूज करेंगे। इनहेरिटेंस का जो मेन यूज आएगा, हम कैसे फंक्शंस को, मेथड्स को और एट्रीब्यूट्स, प्रॉपर्टीज को एक्सेस करेंगे, तो ये पूरा क्या है हमारा तरीका होता है गाइस सही से यूज करने का। और क्लासेस भी गाइस डिफरेंट टाइप की हो सकती हैं, जैसे यहाँ पे हमने ओपन क्लास की बनाई है, राइट, प्राइवेट, पब्लिक, तो अलग-अलग टाइप की क्लासेस होती हैं। वो भी जैसे जैसे अभी हमारे कोड में चीजें आएंगी वैसे वैसे हम उसको समझते रहेंगे कॉन्सेप्ट वाइज। गाइस बेसिकली यहाँ पे मेरी अप्रोच ये रहेगी कि जैसे जैसे अभी कॉन्सेप्ट, क्योंकि सारे ही कॉन्सेप्ट्स हम आगे डिटेल में यूज करने वाले हैं, तो ये खाली एक ब्रीफ अपर लेयर बताने के लिए है कि बेसिकली क्या फंक्शनैलिटी है एंड कैसे वर्क करता है। के अलावा जो मेन समझने का कॉन्सेप्ट है वो यही है कि क्या फंक्शनैलिटी, क्योंकि गाइस अगर बेसिक क्लियर हो गए आप लोगों के तो उसकी जो ऊपर की चीजें हैं those are very simple. तो बेसिक कॉन्सेप्ट क्लियर होना बहुत जरूरी है कि इनहेरिटेंस वर्क कैसे करता है, क्लासेस कैसे वर्क करती हैं, ऑब्जेक्ट क्यों इनिशियलाइज करता है, कंस्ट्रक्टर कैसे वर्क करता है, तो ये चीज समझना बहुत जरूरी है, राइट। अगर ये समझ में आ गया तो आपको कभी कोई प्रॉब्लम नहीं होने वाली है। अब क्योंकि कई लोगों को ये भी कंफ्यूजन होगा, सर हमने यहाँ पे इनिशियलाइज क्यों करा है इसे, जो हमने ये ब्लॉक ऑफ कोड है, क्योंकि गाइस यहाँ पे हमारा क्या है, कंस्ट्रक्टर रन हो रहा है, हम यहाँ पे डायरेक्टली इस स्टेटमेंट को यहाँ पे यूज कर रहे हैं, ओके, क्योंकि ये जैसी आप इसे रन करोगे तो हमारा यहाँ पे बेसिकली जब हमने यहाँ पे इनिशियलाइज करा ऑब्जेक्ट से, राइट, कि रन करा, तो बेसिकली हमें सारी जो इसकी वैल्यूज थी वो हमें ऑलरेडी मिल गई, राइट। तो हमें चाहिए कि ये हमने यूज करा कि इनिशियलाइज बेसिकली इसलिए करा है कि ताकि ये वाली जो डिटेल है हमें बार बार यहाँ पे, जैसे अगर मैं मेन में देखोगे आप तो मैंने सिंपल क्या रन करा है, यहाँ पे सिंपल उसके फंक्शन रन करा है, एट्रीब्यूट्स वाली डिटेल हमें इसने ऑलरेडी हमें यहाँ पे दे दी। तो बेसिकली कंस्ट्रक्टर बनना हमें यहाँ पे क्या करना पड़ता है, एक प्रिंट लगाना पड़ता है, प्रिंट एलन। तो यहाँ पे बेसिकली क्या होता है, बी वन होता, फिर बी वन को मैं यहाँ पे प्रिंट करता नेम के साथ। तो यहाँ पे हमने क्या करा है, पर्सन में ही इनिशियलाइज कर दिया ताकि वो ऑटोमेटिकली यहाँ पे क्या कर दे, प्रिंट कर दे उसे, हमें बार बार इनिशियलाइज यहाँ पे कॉल ना करवाना पड़े उसे प्रिंट एलन में, ठीक है। ये इसका वो था लॉजिक, अगर किसी को इसमें भी कंफ्यूजन हो तो। बेसिकली आई थिंक हमने सब कुछ कवर कर लिया है। अब किस पे चलते हैं, नेक्स्ट टॉपिक पे चलते हैं। अब गाइस इसके बारे में बात कर लेते हैं सेकेंडरी कंस्ट्रक्टर के, क्योंकि हमारे यहाँ पे दो टाइप के कंस्ट्रक्टर होते हैं, primary constructor and secondary constructor. तो अब यहाँ पे क्या समझ लेते हैं, सेकेंडरी कंस्ट्रक्टर समझ लेते हैं कि बेसिकली यहाँ पे हम क्यों वर्क करते हैं। एंड uh, उससे पहले एक चीज और देख लेते हैं गाइस, यहाँ पे मैं एक बार दोबारा क्लियर कर देता हूँ। यहाँ पे यहाँ पे मुझे इनिट की जरूरत क्यों पड़ी। अगर जैसे मैं ये भी रिमूव कर दूं, राइट, अगर बेसिकली मैंने ये रिमूव कर दिया और यहाँ पे अगर मैं सिंपल P1 क्रिएट करके और पर्सन का एक वो क्रिएट कर दूंगा और यहाँ पे नेम दे दूंगा जैन एंड एज 28 और इसे रन करूंगा, तो बेसिकली यहाँ पे तब भी मेरी जो वैल्यूज थी, राइट, यहाँ पे इनिशियलाइजर ब्लॉक में जो हमने सीधा कर लेते हैं, तो जो हमने इनिशियलाइजर ब्लॉक में चीजें दी थी, राइट, वो बिना हमारे यहाँ पे सिर्फ अगर हमारा बेसिकली ऑब्जेक्ट क्रिएट करा है तब भी वो हमारी यहाँ पे इनिशियलाइज होके डिस्प्ले हो जाएंगी आउट। तो बेसिकली गाइस ये क्या हो गया, हमारा प्राइमरी कंस्ट्रक्टर हो गया। अब ये चीज हमने यहाँ पे क्यों नहीं करी प्राइमरी कंस्ट्रक्टर में, क्योंकि प्राइमरी कंस्ट्रक्टर में कॉन्स्ट्रेंट होते हैं। कॉन्स्ट्रेंट इन द सेंस कि आप यहाँ पे कोड या लॉजिक ऐड नहीं कर सकते, राइट। तो इसलिए हमने यहाँ पे क्या लिखा है, एक इनिशियलाइजेशन ब्लॉक लिखा है, जो हम क्या यूज कर रहे हैं, जैसी ऑब्जेक्ट कंस्ट्रक्टर का मैंने आपको बताया था कि बेसिकली जैसे ही हमने ऑब्जेक्ट क्रिएट करा है, ठीक है, ऑब्जेक्ट क्रिएट करा और उसको इनिशियलाइज कर दिया, तो वो अपने आप ही क्या कर देगा, प्रॉपर्टीज को एक्सेस कर लेगा। तो बेसिकली यहाँ पे वही चीज हो रही थी। तो होपफुली गाइस यहाँ पे आप लोगों को कंफ्यूजन नहीं हुआ होगा कि इनिशियलाइजेशन ब्लॉक होता क्या है एंड क्या यूज आता है हमारा इसमें, क्योंकि ये आगे काफी यूज करेंगे हम लोग। तो एक बार मैंने दोबारा इसलिए आप लोगों को बता दिया है कि आप लोगों को कंफ्यूजन ना हो। और एक चीज और, जैसे यहाँ पे एक चीज और भी कर सकते हो आप, और जैसे यहाँ पे हम लोगों ने क्या करा था, यहाँ पे अभी कोई आर्ग्यूमेंट नहीं दिया। जैसे हमने पैरामीटर्स कंस्ट्रक्टर फंक्शंस में पैरामीटर्स देते हैं, तो यहाँ पे आप एक डिफॉल्ट पैरामीटर भी यहाँ पे दे सकते हो, राइट। तो अगर मैं दोबारा मेन में जाऊंगा और ये एज हटा दूंगा, राइट, क्योंकि मैंने एक यहाँ पे डिफॉल्ट ऑलरेडी दे रखा है, तो आप देखोगे यहाँ पे अब हमारी एरर नहीं आ रही है। अगर मैं इसे रन करूंगा तो भी यहाँ पे हमारा क्या आ जाएगा, वैल्यू आ जाएगी। तो हमारा एक क्या हो गया, डिफॉल्ट आर्ग्यूमेंट भी अगर आप देना चाहो तो भी आप दे सकते हो। उससे यहाँ पे फिर आपके इनिशियलाइजेशन मतलब यहाँ पे ऑब्जेक्ट के टाइम पे कोई इशू नहीं आएगा। सिर्फ एक कॉन्सेप्ट समझाने के लिए था कि यह सभी आप कर सकते हो, इसमें कोई इशू नहीं है। अब किसके बारे में बात कर लेते हैं गाइस, प्राइमरी कंस्ट्रक्टर के बारे में बात कर लेते हैं कि ओ सॉरी सेकेंडरी कंस्ट्रक्टर के बारे में बात कर लेते हैं कि सेकेंडरी कंस्ट्रक्टर बेसिकली वर्क कैसे करता है और बेसिकली उसे यूज कैसे करेंगे, राइट। तो अब सेकेंडरी कंस्ट्रक्टर बनाने के लिए काम कर लेते हैं। ये तो हमारा पूरा, इसको भी क्या कर देता हूँ गाइस, मैं कमेंट आउट कर देता हूँ पूरे ब्लॉक को, इसकी अभी हमें जरूरत नहीं है। अब सेकेंडरी कंस्ट्रक्टर बनाने के लिए बेसिकली हम क्या कर सकते हैं, सिंपल कंस्ट्रक्टर लिख सकते हैं और ये जो पूरी वैल्यू थी इसको मैं क्या कर सकता हूँ, हटा सकता हूँ, सिर्फ क्लास छोड़ देते हैं और यहाँ पे इसे क्या आ जाता है, खाली हमारा कंस्ट्रक्टर आ जाता है। अब गाइस इस चीज का ध्यान रखना, सेकेंडरी कंस्ट्रक्टर Kotlin में इतना कॉमन नहीं है एंड बेसिकली इसे तब यूज करते हैं जब कोई ना कोई हम किसी क्लास को एक्सटेंड करते हैं बेसिकली, या फिर हम यहाँ पे सुपर यूज करते हैं। सुपर भी एक्सप्लेन करेंगे क्या यूज होता है, सुपर क्लास यूज करेंगे तब हमारा सेकेंडरी कंस्ट्रक्टर काम आता है थोड़ा सा, आ, वैसे इतना कॉमन नहीं है Kotlin में। तो पहले क्या देख लेते हैं, इसका पर्पस देख लेते हैं कि सेकेंडरी कंस्ट्रक्टर का सिंटैक्स क्या होता है और उसे कैसे यूज करते हैं। तो बेसिकली यहाँ पे हमारा क्या आ गया, कंस्ट्रक्टर हमने लिख दिया है। अब कंस्ट्रक्टर जो लिख दिया गया सेम यहाँ पे क्या दे देते हैं, नेम दे देते हैं जो हमारी ऑलरेडी वैल्यूज थी। तो यहाँ पे क्या दे दिया हमने, यहाँ पे इसे पैरामीटर्स दे दिए हैं। तो एज आ गया और ये किस टाइप की है, इंटीजर टाइप की है। अब हम किस में ले लेते हैं, प्लेयर यूज कर लेते हैं। प्लेयर में सेकेंडरी कंस्ट्रक्टर का यूज कर लेते हैं कि कैसे होगा।
और इस चीज़ का ध्यान रखना गाइस, जो हमारा प्राइमरी कंस्ट्रक्टर था मैंने वो हटा दिया है। इस वक्त यहाँ पे हमारी इस क्लास में कोई क्या नहीं है, प्राइमरी कंस्ट्रक्टर नहीं है। तो अब किसमें आ गए हम, प्लेयर में आ गए। अब प्लेयर में गाइस बेसिकली ये वाला पार्ट हम हटा सकते हैं क्योंकि यहाँ पे हम क्या यूज कर रहे हैं, सेकेंडरी कंस्ट्रक्टर यूज करेंगे। तो यहाँ पे हम क्या आ जाएगा, कंस्ट्रक्टर आ जाएगा। अब कंस्ट्रक्टर में क्या होगा हमारा सिंपल, क्योंकि हम क्या क्या वैल्यू पास कर रहे हैं, नेम दे रहे हैं, एज दे रहे हैं जो ऑलरेडी हम दे चुके थे ऊपर, ठीक है। ये तो सिंपल सेम ही चीज है। अब यहाँ पे कीवर्ड यूज करेंगे गाइस हम सुपर। सुपर क्यों? क्योंकि यहाँ पे हम किसको इनहेरिट कर रहे हैं, पर्सन को। तो यहाँ पे क्या कर देते हैं, ये मैं भूल गया गाइस, यहाँ पे आप लगा लो। तो यहाँ पे क्या आ गया हमारा पर्सन आ गया, तो हमने पर्सन को यहाँ पे इनहेरिट करा है। अब इसकी इनिशियलाइजेशन कैसे कर रहे हैं हम, सेकेंडरी कंस्ट्रक्टर के थ्रू कर रहे हैं। तो यहाँ पे क्या आ गया हमारा नेम आ गया एंड एज आ गई, राइट। और यहाँ पे आप सिंपल क्या कर सकते हो, इसे प्रिंट कर सकते हो। तो यहाँ पे हम ले यूज कर लेते हैं यूजिंग सेकेंडरी कंस्ट्रक्ट, ओके। तो गाइज ये क्या हो गया हमारा एक बेसिक सिंटेक्स हो गया कि हमने क्या करा है, पहले एक पर्सन में जो हमारा पेरेंट क्लास थी उसमें हमने एक सेकेंडरी कंस्ट्रक्टर क्या करा है यहाँ पे डिफाइन करा। फिर यहाँ पे हमारा जो प्लेयर था हमने उसे इनहेरिट करा क्लास को, और यहाँ पे हमने इसे क्या कर लिया, सुपर कीवर्ड यूज करके इनहेरिट कर लिया है। यहाँ पे बेसिकली इसकी जो प्रॉपर्टीज है उसको इनहेरिट कर लिया है, ओके। अभी आगे देखते हैं गाइस सुपर का क्या मतलब होता है एंड बाकी सारी चीजें। सो गाइस जैसे अभी हमने देखा सुपर कीवर्ड यूज करा हमने, तो सुपर कीवर्ड बेसिकली कब यूज करते हैं, जैसे मैंने अभी आपको कोडिंग में भी समझाया कि बेसिकली जब हमारी एक ओपन क्लास होती है या कोई सी भी क्लास होती है एंड उसमें जैसे हमने यहाँ पे कंस्ट्रक्टर दिया, अब आप यहाँ पे देखोगे हमारा प्राइमरी कंस्ट्रक्टर नहीं है एंड सिंपल जब वो ड्राइव क्लास जो हमारी ड्राइव क्लास है किस पे, हमारी एम्प्लॉय से, ठीक है, यहाँ पे क्या कर रहे हैं, इनहेरिट कर रहे हैं। तो हम क्या यूज करते हैं यहाँ पे सुपर कीवर्ड यूज करते हैं उसकी प्रॉपर्टीज को इनहेरिट करने के लिए। बट ये चीज याद रखनी है गाइस, किस उसमें यूज करते हैं, जब हमारा प्राइमरी कंस्ट्रक्टर अवेलेबल नहीं होता तब। अगर हमारा प्राइमरी कंस्ट्रक्टर अवेलेबल है तो हमें जरूरत नहीं है, लेकिन अगर प्राइमरी कंस्ट्रक्टर नहीं है तो हम क्या यूज करते हैं, सेकेंडरी कंस्ट्रक्टर यूज करते हैं। एंड उसको सिंटेक्स क्या है बेसिकली हमारा सुपर कीवर्ड यूज करके। सिंटेक्स ऑलरेडी हमने कोडिंग में समझ लिया है and I don't think so कि आपको इसमें कंफ्यूजन होगा। इसका इंप्लीमेंटेशन गाइस हम करेंगे आगे तो आपको और क्लियर हो जाएगा कि जब हम प्रोग्रामिंग अभी शुरू करेंगे तो उसमें बाकायदा पूरे एग्जाम्पल के साथ एंड सारे जितने भी इश्यूज आते हैं इसमें उसके साथ हम स्टार्ट करेंगे तो उसमें आपको बहुत अच्छा आइडिया हो जाएगा कि हम यहाँ पे कैसे यूज करते हैं, राइट। तो अब क्या करते हैं, अपने नेक्स्ट टॉपिक पे चलते हैं एंड समझ लेते हैं कि वैल्यूज कैसे सेट करते हैं और गेट करते हैं। सो गाइस अब क्या समझ लेते हैं, हमारा गेटर और सेटर समझ लेते हैं कि बेसिकली गेटर और सेटर क्या होता है। हमारा अभी यूज नहीं आएगा गेटर एंड सेटर में, बट क्योंकि इसे हम आगे यूज करने वाले हैं, क्योंकि कुछ जगहों पे आपको यहाँ पे गेटर और सेटर यूज होगा। यहाँ पे अपनी कुछ क्लासेस में डिलीट कर देता हूँ जो इसकी हमें यूज नहीं आएगा। एंड ये हमारा काम पूरा हो गया है इसका। तो यहाँ पे क्या आ गई हमारी पर्सन की आ गई और पर्सन को भी हम पूरा यहाँ पे जो हमारा कोड था उसे डिलीट। अब बेसिकली गाइस इसे भी क्लियर कर देते हैं। ओके, तो बेसिकली अब हमारा यहाँ पे क्या बचा है, पर्सन बचा है। तो सेटर और गेटर होता क्या है बेसिकली, आप अभी तक कैसे नेम को जो हम सेट करते हैं, वैल्यू सेट करते हैं किसी वेरिएबल में, तो हम सेट करते हैं सिंपल स्ट्रिंग लिख देते हैं एंड यहाँ पे मैंने एक वेरिएबल को वैल्यू असाइन कर दी, राइट। अब गाइस ये चीज देखने में लग रहा है आपको सिंपल वर्क कर रही है, but this is a getter and a setter function. यहाँ पे हम नेम में क्या कर रहे हैं, सेट कर रहे हैं, और जब हम इसे कॉल करते हैं या हम कहीं पे इसकी वैल्यू प्रिंट करवाते हैं तो हम यहाँ पे क्या करते हैं, गेट करते हैं उसको। अब इसका इक्विवेलेंट क्या होने वाला है वो देख लेते हैं। तो बेसिकली इसका इक्विवेलेंट गाइस ये है। अब आप बेसिकली अगर ऐसे लिखोगे गेट, और गेट में क्या है, हमें चाहिए फील्ड, ये क्या है गाइस हमारा गेटर है। ओके, अब मुझे इस वैल्यू को सेट करना है, तो यहाँ पे क्या आ गया, सेट आ गया, और यहाँ पे क्या आई, वैल्यू पास करी है हमने, और वैल्यू के अंदर गाइस हमारा क्या आया है, वैल्यू के अंदर आई है हमारी जो हमने फील्ड सेट करी थी, ठीक है, फील्ड आ गई हमारी क्या, वैल्यू। तो बेसिकली गाइस ये हमारा वर्क कैसे करता है कि जो फील्ड है, फील्ड क्या हो गई हमारी, नेम हो गई। तो जब गेट हुआ तो यहाँ पे हमने फील्ड में चेक सबमिट कर दिया है, और जब सेट होता है, सेट मींस जब हमने उसे कॉल करा, क्योंकि ये क्या है, एक फंक्शन है बेसिकली, और जैसे ही आप इसे कॉल करोगे तो बेसिकली वो जो वैल्यू है उसकी प्रिंट हो जाएगी। अब इसकी वैल्यू प्रिंट सिंपल क्या है, जैसे मैंने यहाँ पे वार पी वन बनाया, राइट, और यहाँ पे मैंने लिख दिया पर्सन, और यहाँ पे मैंने इसे यूज कर लिया। अब यहाँ पे मेरी क्लास आ गई है। अब अगर मैं यहाँ पे पी वन नेम डालूं, ठीक है, और यहाँ पे मैंने दोबारा से यहाँ पे क्या दे दिया, चेक दे दिया है, और जब हम इसे प्रिंट करते हैं तो यहाँ पे मैंने क्या यूज करा, जो हमने ऑब्जेक्ट क्रिएट करा और यहाँ पे नेम इनिशियलाइज। तो बेसिकली गाइस यहाँ पे क्या हो रहा है, ये फंक्शनैलिटी क्या हो रही है, ये गेट हो रही है, और ये क्या हो रही है, यहाँ पे सेट हो रही है। तो बेसिकली बहुत सिंपल प्रोसेस है। ये सिंपल इसलिए मैंने बताया ताकि आपको एक आइडिया रहे कि बेसिकली जो चीज हम यूज करते हैं how it's working behind the scene, क्योंकि ये चीज समझना जरूरी है। आगे जब हम इसमें चलेंगे तो यही चीजें यूज होंगी गाइज, एंड उस वक्त थोड़ा सा क्योंकि डिटेल में नहीं बात कर पाएंगे इस बारे में, क्योंकि तब हम सिंपल कॉन्सेप्ट अप्लाई करेंगे। तो इसलिए मैं यहाँ पे इसे थोड़ा सा एक्सटेंड करके बता रहा हूँ ताकि आपको थोड़ी सी जो कॉन्सेप्ट्स हैं, how a getter work and how a setter work, वो आपके सही से समझ में आ जाए, क्योंकि आगे जो वैल्यूज हम यूज करेंगे तो उसमें हम थोड़ी सी कॉम्प्लेक्सिटी बढ़ाएंगे, तो उसमें हम बेसिक से दोबारा नहीं शुरू करेंगे। तो बेसिकली ये वाली लाइन बिहाइंड द सीन ऐसे वर्क करेगी। तो गेटर और सेटर ऐसे वर्क करते हैं किसमें, Kotlin में। और बेसिकली गाइस गेटर और सेटर अगर आप नहीं इसे वो नहीं दे रहे हो, मतलब इसे मेंशन नहीं कर रहे हो, Kotlin ऑटोमेटिकली गेटर और सेटर हमारा क्या कर देता है, सेट कर देता है। तो इसे हमें हमेशा लिखने की जरूरत नहीं होती है, बट गेटर और सेटर के अलग फंक्शनैलिटीज भी होती हैं जो हम एक्सप्लोर करेंगे आगे। तो यहाँ पे ये वाला जो है होपफुली आपके समझ में आ गया। अब किस पे चलते हैं, नेक्स्ट टॉपिक पे चलते हैं। सो गाइस हम नेक्स्ट टॉपिक पे आ चुके हैं एंड ये टॉपिक है abstract class. So basically guys abstract class आप ये समझ लो ऐसी क्लास जिसका आप ऑब्जेक्ट क्रिएट नहीं कर सकते। सो एब्स्ट्रैक्ट क्लास में मेथड्स होते हैं, अगर आप एब्स्ट्रैक्ट मेथड्स क्रिएट करोगे तो आप उसको एक्सेस नहीं कर सकते। फिर क्वेश्चन आता है कि अगर एब्स्ट्रैक्ट क्लास का कोई ऑब्जेक्ट क्रिएट नहीं कर सकता और हम उसको डायरेक्टली एक्सेस नहीं कर सकते क्योंकि ऑब्जेक्ट इनिशिएट नहीं होगी क्लास, आप इनिशिएट ही नहीं कर सकते उसे, तो आप यूज कैसे करोगे? तो बेसिकली एब्स्ट्रैक्ट क्लास यूज करते हैं किसके थ्रू, सब क्लासेस के थ्रू। सब क्लासेस उसे इनहेरिट करके एंड then they implement, वहां पे हम इम्प्लीमेंट करते हैं क्या उसकी फंक्शनैलिटी। तो एक बार एक एग्जांपल देख लेते हैं कि बेसिकली एब्स्ट्रैक्ट क्लास कैसे वर्क करता है। ये हमारा पुराना कोड है तो इसे डिलीट कर देते हैं, इसकी जरूरत हमें नहीं है। अब लास्ट टाइम हमने जब करा था गाइस तो सबसे पहले ये क्या था, ओपन थी, तो ओपन को हटा देते हैं सबसे पहले। अभी हमें क्या चाहिए, एब्स्ट्रैक्ट क्लास चाहिए। तो एब्स्ट्रैक्ट के लिए आप सिंपल यहाँ पे क्या लिख सकते हो, एब्स्ट्रैक्ट क्लास लिख सकते हो and this will become abstract class. अब इसके बाद क्या करते हैं, एब्स्ट्रैक्ट क्लास तो बन गई अब हमारी। अब हम यहाँ पे देख लेते हैं कि कैसे हमारी यहाँ पे फंक्शनैलिटी होने वाली है इसमें एब्स्ट्रैक्ट क्लास में। अब अगर मैं यहाँ पे एक वेरिएबल बना लेता हूँ एज, जो किस टाइप का होगा, एन टाइप का, एंड, uh, यहाँ पे गाइज इसको क्या असाइन कर देते हैं, हम थर्टी असाइन कर देते हैं। तो ये क्या हो गया, हमारा एक वेरिएबल हो गया। अब ये कौन सी है, क्योंकि गाइज एब्स्ट्रैक्ट क्लास है, तब इसमें दो तरीके के फंक्शंस हमारे क्रिएट हो सकते हैं। एक बार बना के देख लेते हैं। अब जैसा अगर मैं यहाँ पे फंक्शन बनाऊं डिस्प्ले एज, ओके, तो यहाँ पे क्या आ गया मेरा डिस्प्ले एज आ गया एंड सिंपल मैंने इसे यहाँ पे डिफाइन कर दिया। अब यहाँ पे क्या कर लेते हैं, एज प्रिंट करवा लेते हैं, माई एज इज, और यहाँ पे आ गई हमारी एज। तो ये तो आ गया हमारा एज। अब अगर गाइस मैं यहाँ पे वार पी वन करूँ और यहाँ पे अगर मैं देखो इसका बनाने की कोशिश करूंगा तो यहाँ पे क्या आ जाएगी, हमारी एरर आ जाएगी। क्यों? क्योंकि यह क्या कह रहा है, यहाँ पे हम इंस्टेंस नहीं बना सकते। Why? Because it's a abstract class. तो यहाँ पे एक ये चीज क्लियर हो गई कि एब्स्ट्रैक्ट क्लास को हम डायरेक्टली यूज नहीं कर सकते। अब जब हम इनिशिएट नहीं कर सकते तो ये फंक्शन भी यूज नहीं कर सकते ऑब्वियसली। अब इसमें क्या है गाइस, अब हम यहाँ पे क्या कर सकते हैं, अभी फंक्शन जो हमारा ऊपर फंक्शन है display age, it's a normal function, इसमें कुछ ये ओपन फंक्शन है बेसिकली। अगर आप यहाँ पे इसे ओपन भी लिख दोगे सो बेसिकली इट डिफाइंस कि भाई हम इसे स्कोप के बाहर यूज कर सकते हैं। अभी ओपन हटा देते हैं। अब यहाँ पे एक फंक्शन क्या होता है, एब्स्ट्रैक्ट, तो यहाँ पे हम एब्स्ट्रैक्ट फंक्शन क्रिएट कर लेते हैं और यहाँ पे क्या कर देते हैं, डिस्प्ले ग्रीटिंग कर लेते हैं यहाँ पे। तो यहाँ पे डिस्प्ले ग्रीटिंग्स हो गए एंड यहाँ पे अब आप देखोगे जैसी ही मैंने इसकी यहाँ पे कर्ली ब्रेसेस दिए, राइट, तो यहाँ पे क्या आने लगा, एरर आने लगा। तो यहाँ पे क्या लिख के आ रहा है, a function greeting with body can not exist, with body can not be abstract. तो बेसिकली कोई भी एब्स्ट्रैक्ट फंक्शन हम यहाँ पे बॉडी के साथ नहीं लिख सकते। तो वाई इज इट यूज, ताकि हम सब क्लास में जो चाइल्ड क्लास होती है उसमें इम्प्लीमेंट करेंगे, उसके लिए होता है। अब उसका क्या मतलब है वो देखने के लिए गाइस बहुत सिंपल सा हम एक लॉजिक लगा सकते हैं। ऐसा करते हैं, एक क्लास क्रिएट कर लेते हैं, नहीं यहाँ पे क्लास का नाम ले लेते हैं simple teacher from our previous class. अब गाइस यहाँ पे क्या आ गए, हमने एक क्लास क्रिएट कर दी टीचर, राइट। अब यहाँ पे क्लास टीचर, ये आ गई हमारी टीचर क्लास, बड़ा कर लेते हैं और यहाँ पे इसको क्या दे देते हैं गाइस, एक नेम दे देते हैं और नेम में क्या किस टाइप का होता है, स्ट्रिंग टाइप का ले लेते हैं। अब ये तो आ गया गाइस हमारा सिंपल एक क्लास, ठीक है। अब मैंने कहा था जो एब्स्ट्रैक्ट क्लास होती है हम उसे सब क्लास में ही एक्सेस कर सकते हैं या उसके थ्रू एक्सेस कर सकते हैं। अब अगर मैं यहाँ पे इनहेरिट कर लूँ कौन सी, हमारी एब्स्ट्रैक्ट क्लास, तो यहाँ पे क्या आ गई, हमारी एब्स्ट्रैक्ट क्लास आ गई। अब अगर मैं यहाँ पे देखूँ क्या एरर आ रही है, तो यहाँ पे आ रहा है कि teacher is not abstract and does not implement abstract base class members, ठीक है। तो बेसिकली जो हमारा डिस्प्ले ग्रीटिंग था, जो हमने एब्स्ट्रैक्ट मेथड बनाया था, हमें उसको क्या करना पड़ेगा, यहाँ पे इंप्लीमेंट करना पड़ेगा। तो सिंपल हमने इसे यहाँ पे इंप्लीमेंट कर दिया। अब यहाँ पे एरर क्यों आ रही है, ओके। तो बेसिकली गाइस ये हो गया हमारा। अब अगर आप देखोगे तो जो मेथड हमने यहाँ लिखा था, राइट, जो फंक्शन हमने लिखा था वो इम्प्लीमेंट कहाँ हुआ है, यहाँ पे। एंड here हम यहाँ पे हमारे पास क्या है, उसकी बॉडी है और हम यहाँ पे उसमें कुछ भी इम्प्लीमेंट कर सकते हैं। अब ये समझने के लिए कि एब्स्ट्रैक्ट क्लास वर्क कैसे करती है, इसको क्या करते हैं, इरेज कर देते हैं और यहाँ पे एक मैसेज दे देते हैं प्रिंट करने के लिए। तो यहाँ पे आ गया हमारा प्रिंट एलन एंड यहाँ पे लिख देते हैं हेलो टीचर, ओके। तो ये तो हो गया गाइस एक हमारा सिंपल सा मेथड जो हमने इम्प्लीमेंट करा है, कौन सा एब्स्ट्रैक्ट क्लास का, कौन सी क्लास में, सब क्लास में। अब आप किसमें चलते हैं, अपनी बेसिक क्लास में चलते हैं। अब अगर आप देखोगे तो यहाँ पे हमारे P1 पे क्या आ रहा था, एरर आ रही थी, राइट, क्योंकि यहाँ पे हम क्या नहीं कर पा रहे थे, इसका ऑब्जेक्ट क्रिएट नहीं कर पा रहे थे। अब एब्स्ट्रैक्ट क्लास को नहीं तो हमने टीचर को यहाँ पे कर लिया, यहाँ पे हमने दे दिया जैन। अब गाइस यहाँ पे तो आर्ग्यूमेंट दे दिया मैंने। अब यहाँ पे मुझे ये वाला, जैसे हमारा एब्स्ट्रैक्ट मेथड डिस्प्ले ग्रीटिंग जो हमारे बेस क्लास में था वो हम एक्सेस नहीं कर पा रहे थे पहले, राइट। अगर मैं यही मेथड यहाँ पे एक्सेस करना चाहूँ डिस्प्ले ग्रीटिंग, और अगर अब रन करूंगा तो देख लेते हैं क्या ये वही हमें डिस्प्ले देगा या नहीं देगा। तो गाइस जैसा आप यहाँ पे देख सकते हो हमारा क्या आ गई, जो हमारी ग्रीटिंग थी, ठीक है, वो यहाँ पे डिस्प्ले हो चुकी है हेलो टीचर। तो बेसिकली क्या हुआ, पहले एक हमने एब्स्ट्रैक्ट क्लास बनाई, उसमें एक हमने एब्स्ट्रैक्ट मेथड बनाया, हमने देखा कि एब्स्ट्रैक्ट क्लास एक्सेस नहीं हो सकती डायरेक्टली। फिर हमने एक सब क्लास बनाई, सब क्लास में जो हमारी एब्स्ट्रैक्ट क्लास थी हमने उसे इनहेरिट करा, इनहेरिट करके हमने उसके एब्स्ट्रैक्ट मेथड को क्या करा, ओवरराइट करके बेसिकली इंप्लीमेंट कर लिया। उसके थ्रू फिर हमने यहाँ पे उसका ऑब्जेक्ट क्रिएट करके सब क्लास का उसको डिस्प्ले करवाया। तो बेसिकली बहुत सिंपल है गाइस, ज्यादा कॉम्प्लिकेटेड नहीं है। तो अब किस पे चलते हैं गाइस, नेक्स्ट टॉपिक पे चलते हैं। एंड नेक्स्ट टॉपिक है इसी का दूसरा टॉपिक जो है इंटरफेस। तो अब इंटरफेस समझ लेते हैं कि इंटरफेस क्या होता है एंड कैसे वर्क करता है। एंड गाइस अगर प्रॉब्लम हो रही है या कोई कॉन्सेप्ट नहीं समझ में आ रहा है, टेंशन की कोई बात नहीं है, क्योंकि अभी तभी टॉपिक हमारे इंप्लीमेंट होंगे। दीज आर जस्ट सिंटेक्सेस। अभी हम किसकी बात कर रहे हैं कि सिंटेक्स की ये क्या क्या होता है, कैसे वर्क करता है एंड कैसे लिखते हैं। जैसे जैसे आप कोडिंग करोगे थोड़ा सा खुद भी सर्च करना पड़ता है, वैसे वैसे आपको खुद याद हो जाएंगे। तो उसमें आपके एंड बस इसमें एक ही चीज की जरूरत होती है कहीं प्रैक्टिस की, आपको थोड़ी सी प्रैक्टिस करनी पड़ेगी तभी आपको ये चीज़ें याद रहेंगी। अब चलते हैं इंटरफेस पे। तो गाइस अब क्या शुरू करते हैं, इंटरफेस को देख लेते हैं कि इंटरफेस में क्या डिफरेंस है। तो बेसिकली गाइस इंटरफेस और एब्स्ट्रैक्ट में ज़्यादा डिफरेंस नहीं है, कॉन्सेप्ट दोनों के सेम है, बट मेजर डिफरेंस ये होता है कि आप जब एब्स्ट्रैक्ट क्लास बनाते हो तो एब्स्ट्रैक्ट क्लास सब क्लास के लिए बनी होती है एंड उसमें हम ये सोच के बनाते हैं कि भाई हमारे पास एक कॉमन क्लास है एंड उसके जो सब क्लास है उसके थ्रू हम चेंजेस करेंगे। बट इंटरफेस हम यूज करते हैं ये सोच के कि बेसिकली हो सकता है मल्टीपल क्लासेस हो और मल्टीपल क्लास जो सब क्लासेस हैं, मल्टीपल सब क्लासेस हो सकता है उनकी अलग अलग कस्टमाइजेशन हो, मतलब इनहेरिटेंस चाहे डिपेंड नहीं करता इनहेरिट क्या कर रहे हैं वो, कुछ चीजें हो सकता है हमें एक क्लास के हिसाब से करनी हो लेकिन हमें एब्स्ट्रैक्शन भी चाहिए लेकिन कस्टमाइजेशन भी चाहिए। तो इंटरफेस उसमें हमारा हेल्प करता है कि वो हमें कस्टमाइजेशन भी प्रोवाइड करता है, नो मैटर कि सब क्लासेस के साथ किस टाइप का इनहेरिटेंस हम कर रहे हैं। तो मल्टीपल जब हमारी क्लासेस होती हैं, सब क्लासेस होती हैं और मल्टीपल इनहेरिटेंस होता है, तो बेसिकली हम इसे यहाँ पे यूज करते हैं इंटरफेस को। इसका एक एग्जांपल समझने के लिए गाइस क्या बेसिक डिफरेंस होता है, इसको पहले एक क्या कर लेते हैं, इंटरफेस क्रिएट कर लेते हैं और इसका नाम दे देते हैं व्हीकल। ओके, तो यहाँ पे क्या आ गया, मेरा इंटरफेस आ गया और एक क्लास क्रिएट कर लेते हैं यहाँ पे। सॉरी जावा नहीं, हमें क्या करनी है, Kotlin क्लास करनी है। और यहाँ पे मैं सिंपल इसका नाम दे देता हूँ, यहाँ पे लिख देते हैं कार। तो यहाँ पे आ गई हमारी एक कार क्लास। तो ये आ गया हमारा व्हीकल और ये आ गई हमारी कार। अब व्हीकल में बेसिकली गाइस सबसे पहले जैसे हमने नॉर्मली एब्स्ट्रैक्ट में करा था, तो यहाँ पे क्या क्रिएट करते हैं, वैल्यू क्रिएट कर लेते हैं। तो यहाँ पे मैं ले लेता हूँ स्पीड वैल्यू, और स्पीड वैल्यू पे हम किस टाइप का दे देते हैं, एन टाइप का दे देते हैं। एंड बेटर है गाइस मैं आपको एग्जांपल से समझाऊं क्योंकि ज़्यादा डिफरेंस है नहीं, तो जो थोड़ा छोटा सा डिफरेंस है वो इससे समझ में आ जाएगा आपके। तो यहाँ पे क्या क्रिएट कर दिया मैंने, एक फंक्शन क्रिएट कर दिया और इसमें दे देते हैं प्रिंटलन एंड यहाँ पे कुछ भी आप यहाँ पे स्टार्टिंग इंजन लिख देते हैं। एंड एक फंक्शन हमने यहाँ पे दे दिया है एक्सेलरेटर एंड यहाँ पे एक प्रिंट दे देते हैं एंड यहाँ पे दे देते हैं एक्सेलरेशन। ओके, अब किसमें चलते हैं गाइस, अपनी दूसरी क्लास में चलते हैं जो हमारी सब क्लास होने वाली है। अब यहाँ पे मैं क्या कर लेता हूँ, इसको यहाँ पे कर लेते हैं व्हीकल को। अब आप देखोगे यहाँ पे बेसिकली क्या आ रहा है कि इम्प्लीमेंट करो कंस्ट्रक्टर के पैरामीटर्स। अगर मैं इसे इम्प्लीमेंट कर देता हूँ तो यहाँ पे आप देखोगे एरर चला गया। तो बेसिकली यहाँ पे क्या हुआ, क्योंकि हमने यहाँ पे इसकी वैल्यू दी बट इसे इम्प्लीमेंट नहीं करा। थोड़ा सा गाइस यहाँ पे समझने की जरूरत है आप लोगों को मैं क्या कह रहा हूँ। बेसिकली क्योंकि मैंने यहाँ पे इसका एक रिटर्न टाइप दे दिया है, किस टाइप का डेटा टाइप है, मतलब मैंने इसे डिफाइन कर दिया बट इम्प्लीमेंट नहीं करा, मतलब इसको कोई आ, मैंने असाइनमेंट नहीं दिया है। तो अगर मुझे बेसिकली एब्स्ट्रैक्ट में क्या था, अगर आप नहीं असाइन करोगे इट्स ओके, आपको परमानेंटली इम्प्लीमेंट नहीं करनी होती कोई चीज़, क्योंकि एब्स्ट्रैक्ट में आपने कोई चीज़ बना मतलब डिफाइन करी तो ज़रूरी नहीं है आपको उसको इम्प्लीमेंट करना है। बट इसमें क्या होता है कि अगर आपने कोई चीज़ डिफाइन करी है so you need to implement, either you don't define, या तो डिफाइन ही मत करो उसे, या फिर अगर डिफाइन कर दिया है तो उसे इम्प्लीमेंट करो, और डिफाइन करा है तो you provide a value within the class, मतलब उसी क्लास में आपको वैल्यू देना है। अब ये क्या कह रहा हूँ मैं, इसका भी डिस्कशन करते हैं कि बेसिकली ये क्या डिफरेंस है। इससे पहले दोबारा चलते हैं क्लास पे। एंड गाइज अगर आप ये ऐसे नहीं ओवरराइट करना चाहते तो इसकी भी कोई इशू नहीं है, इसे ऐसे करते हैं, इसे जो इम्प्लीमेंट करते हैं वो करते हैं यहाँ पे ओवरराइट करके यहाँ पे वैल्यू लिख देते हैं। तो हमारी क्या आ गई स्पीड वैल्यू, और स्पीड वैल्यू को हमने यहाँ पे दे दिया एंड, और ये हो गया गाइस 25। तो आप देखोगे यहाँ पे हमारी क्या हो गई, एरर रिजॉल्व हो गई। अब गाइस डिफरेंस आप देखना, ये तो रिजॉल्व हो गई, अब डिफरेंस क्या है, देखो यहाँ पे जो बेसिकली हमारे फंक्शंस हैं वो क्या है, डिफाइंड, मतलब बॉडी है उसकी, राइट। एब्स्ट्रैक्ट में क्या था कि अगर आपका एब्स्ट्रैक्ट वो है तो आप बॉडी नहीं क्रिएट कर सकते। अब इसमें क्या है, अब अगर मैं यहाँ पे इसकी बॉडी हटा दूं, ठीक है, मैंने बॉडी हटा दी तो यहाँ पे क्या आ गई, देखो एरर आ गई। बेसिकली इसने क्या कहा, भाई इम्प्लीमेंट करो इफ यू हैव, तो यही मैं आपको बता रहा था, if you have defined something but उसका आपने इम्प्लीमेंटेशन नहीं करा है तो आपको फिर यहाँ पे इम्प्लीमेंट उसकी जो सब क्लास है उसमें इम्प्लीमेंट करना पड़ेगा। यहाँ पे ऐसे ही ओवरराइड होके दिख जाएगा आपको। लेकिन अगर आपने यहाँ पे इम्प्लीमेंट कर दिया है, जैसे अगर मैं यहाँ पे स्ट्रिंग दे दूँ, ठीक है, तो मैंने यहाँ पे स्ट्रिंग दे दिया, तो यहाँ पे मैंने इम्प्लीमेंट कर दिया इसे, तो मैं बेसिकली क्या कर सकता हूँ गाइस, यहाँ पे रिटर्न कर सकता हूँ एक वैल्यू, तो यहाँ पे मैं लिख सकता हूँ स्टार्टिंग द इंजन, ओके। तो ये एक चीज है। अब यहाँ पे गाइस यही चीज मैं समझाने की कोशिश कर रहा था। अब जैसे अगर आप यहाँ पे देखोगे, अगर मैं इसका अभी यहाँ पे ये हटा दूंगा, बॉडी हटा दूंगा अगर, तो यहाँ पे दोबारा क्या आने लगेगी, मेरे पास एरर आने लगेगी कि भाई इम्प्लीमेंट करो इसे। तो बेसिकली यहाँ पे है क्या है, हमें यहाँ पे ये फोर्स करता है टू इम्प्लीमेंट, ठीक है। तो यहाँ पे बेसिकली हमें इम्प्लीमेंट करने के लिए फोर्स कर रहा है, जबकि हमारी एब्स्ट्रैक्ट में ये वाली चीज नहीं थी, ओके। तो ये दोनों में डिफरेंस है। तो यहाँ पे गाइस एक बार क्या करके देख लेते हैं, एक बार इसे प्रिंट करके देख लेते हैं। एंड uh, यहाँ पे बेसिकली हम क्या कर लेते हैं, एक ऑब्जेक्ट क्रिएट कर लेते हैं। तो यहाँ पे आ गया var c one, var c one, और यहाँ पे गाइस किसका, जो हमारी सब क्लास है उसका क्रिएट करना है हमें। तो यहाँ पे आ गई मेरी सब क्लास, और यहाँ पे सिंपल क्या कर लेंगे हम, एक क्रिएट कर सी वन को यूज कर लेंगे, और सी वन में एक तो हमारा एक्सेलरेटर था, राइट, और हमारा सी वन में क्या था, स्टार्ट इंजन था। तो गाइस यहाँ पे क्या आ गया, एक तो हमारा एक्सेलरेटर आ गया और स्टार्ट इंजन आ गया। अब अगर मैं इसे यहाँ पे रन कर दूं तो हमारा आप देखोगे ओके, तो खाली एक्सेलरेशन आया, स्टार्ट इंजन नहीं आया। एंड स्टार्ट इंजन क्यों नहीं आया, ओके ओके गाइस, सो ये इशू हो गया। सो यहाँ पे इसे क्या कर देता है, प्रॉब्लम रिजॉल्व करने के लिए सिंपल कर देते हैं, इसे सिंपल हम ले लेते हैं प्रिंट एल एन में, और इसको मैं कॉपी कट कॉपी करके सिंपल कहाँ पेस्ट कर दूंगा, इसमें हमारे प्रिंट एल एन प्रिंट एलन में। और अगर मैं अब इसे रन करूंगा तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, हमारा प्रिंट हो जाएगा। और सिंपल ये रीजन क्या है कि मैंने इसे प्रिंट एलन में डाला है, क्योंकि यहाँ पे अगर आप देखोगे तो सिंपल ये स्ट्रिंग में वैल्यू रिटर्न कर रहा है, ना कि प्रिंट कर रहा है। तो क्योंकि खाली हमारे वैल्यू रिटर्न होके आ रही है इसमें सी वन में, तो इसलिए हमें इसे यहाँ पे क्या करना पड़ेगा, प्रिंट भी करना पड़ेगा। तो बेसिकली गाइज यही डिफरेंस होता है बस एब्स्ट्रैक्ट में और इंटरफेस में, कि एब्स्ट्रैक्ट में हमें फोर्स नहीं करता है वो कोई मेथड डिफाइन करने के लिए, बट यहाँ पे आपको फोर्स इम्प्लीमेंटेशन होती है एंड इंटरफेस थोड़ा कस्टमाइजेबल ज़्यादा होता है, मल्टीपल क्लासेस के साथ वर्क कर सकता है। तो गाइस यहाँ पे हमारा बेसिकली जो oops था वो यहाँ पे खत्म हो गया है। oops का लगभग लगभग हमने जो मेजर पार्ट्स थे वो सारे कवर कर लिए हैं। अब किस पे चलते हैं, नेक्स्ट टॉपिक पे चलते हैं।